लॉटरी किंग के नाम से मशहूर कारोबारी सैंटियागो मार्टिन की company Future Gaming and Hotel Services Private Limited ने इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए राजनीतिक दलों को सबसे ज्यादा तेरह करोड़ रुपए का चंदा दिया है। चुनाव आयोग के जरिए सार्वजनिक किए गए इलेक्टोरल बॉन्ड के डेटा के मुताबिक Future Gaming ने 12 अप्रैल 2019 से 24 जनवरी 2024 के बीच तेरह करोड़ रुपए के इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Future Gaming ने किस पार्टी को सबसे ज्यादा चंदा दिया है। ये भी बताएंगे कि कांग्रेस, बीजेपी, DMK और तमाम अन्य पार्टियों को Future Gaming से कितना कितना चंदा मिला है। लेकिन उससे पहले एक अपील, अगर आप क्विंट की पत्रकारिता को पसंद करते हैं और ठोस विश्लेषण पर आधारित खबरें पढ़ना और देखना चाहते हैं तो क्विंट हिंदी के मेंबर बनिए। मेंबर बनने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब आते हैं Future Gaming के जरिए दिए गए चंदे पर। सबसे पहले जानते हैं Future Gaming ने सबसे ज्यादा चंदा किस पार्टी को दिया है। इलेक्टोरल बॉन्ड के नंबर सामने आने के बाद क्विंट हिंदी ने जब इस डेटा का विश्लेषण किया तो उससे पता चला कि बिजनेसमैन सैंटियागो मार्टिन की कंपनी ने सबसे ज्यादा चंदा पश्चिमी बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की पार्टी TMC को दिया है। TMC को Future Gaming से अलग अलग तारीखों में कुल 542 करोड़ रुपए का चंदा मिला है। अब जानते हैं अन्य राजनीतिक पार्टियों को Future Gaming ने कितना चंदा दिया है। एमके स्टालिन की पार्टी DMK दूसरी सबसे बड़ी लाभार्थी पार्टी है। DMK को Future Gaming से 503 करोड़ रुपए मिले हैं। Future Gaming से सबसे ज्यादा चंदा पाने वालों की लिस्ट में जगन मोहन रेड्डी की वाईएसआर कांग्रेस तीसरे नंबर पर है। पार्टी के खाते में एक सौ चौवन करोड़ रुपए आए हैं। इसके बाद बीजेपी को Future Gaming से 100 करोड़ रुपए का चंदा हासिल हुआ है। कांग्रेस पार्टी को Future Gaming ने 50 करोड़ रुपए का चंदा दिया है। अब यह भी समझ लीजिए कि Future Gaming के जरिए दिए गए कुल चंदे में किस पार्टी की कितनी हिस्सेदारी है। Future Gaming के कुल चंदे का उनतालीस दशमलव छह फीसद हिस्सा TMC को मिला है। DMK के खाते में छत्तीस दशमलव सात फीसद आया है। वाईएसआर कांग्रेस की हिस्सेदारी ग्यारह दशमलव दो फीसद है और बीजेपी की हिस्सेदारी सात दशमलव तीन फीसद है। वहीं कांग्रेस के खाते में तीन दशमलव सात फीसद चंदा आया है। इसके अलावा सैंटियागो मार्टिन कौन है, इनकी कंपनी Future Gaming क्या करती है और क्यों ईडी के रडार पर रही है, इसकी जानकारी हमने आपको हमारे पिछले वीडियो में दी थी, जिसे आप क्विंट हिंदी के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं।